मेरा सबसे पसंदीदा जो गीत है, जो पंक्ति है, जो कविता है, जो मेरी ज़िंदगी का भी दर्शन रहा है और जो आपके साथ भी शेयर करना चाहता हूँ। और आज मेरा संदेश ही दूसरा है। आज बहुत प्रेरित करने के लिए नहीं आया हूँ, आज किसी दिशा की तरफ आपको जाने के लिए कहने आया हूँ, अपनी तरफ से कोशिश करने आया हूँ। और सारे कैटेगरी के लोगों को, युवा भी हैं, नौकरी करने वाले भी हैं, जिनका बिजनेस भी है, जो सेल्फ एम्प्लॉयड भी हैं, जो प्रोफेशनल भी हैं, जिनका बड़ा बिजनेस भी है, जो इन सब घेरे से अलग भी हैं। और वो है कि ईश्वर ने आपके अंदर में अनंत संभावनाएं दी हैं। आपकी संभावनाएं हकीकत में जहां तक आई हैं उससे कहीं दूर तक आप जा सकते हैं। और हम सब इसी प्रयास में हैं, इसी कोशिश में हैं, अपने लिए भी और आपके लिए भी। क्योंकि जो पसंदीदा पंक्ति है वो यही है कि नीड़ न दो चाहे टहनी दो, आश्रय छिन्न भिन्न कर डालो। नीड़ न दो, घोंसले मत दो तुम मुझे, एक पक्षी की पुकार है, बड़ी अच्छी कविता है, तो पूरा तो नहीं सुना सकता क्योंकि आज तो वक्त कुछ और भी सुनने का है। नीड़ न दो चाहे टहनी दो, आश्रय छिन्न भिन्न कर डालो, लेकिन पंख दिए हैं तो आकुल उड़ान में विघ्न डालो, आकुल उड़ान में विघ्न डालो। Let me fly where I want to go. ईश्वर यही कहते हैं कि तुम्हारे अंदर जितनी अकूत शक्ति है वो तुमको इस अनंत आकाश में कहीं भी ले जा सकती है। ईश्वर की कृपा से कल चंद्रयान थ्री हमारा लॉन्च हो गया, हम फिर से चंद्रमा की सतह पर जाने के लिए तैयार हो गए। जोरदार ताली अपने वैज्ञानिकों के लिए, जबरदस्त ताली। एस सोमनाथ के लिए, जिन जो इमोशनल हो गए बोलते हुए, वैल्यूज के साथ जिन्होंने काम किया है। और ये मकसद था उस उड़ान को वहां तक ले जाने का जो हमारे देश भारतवर्ष के हौसले को दिखाता है। अपने देश के लिए भी जोरदार ताली होनी चाहिए। We are proud to be Indian, proud to be Indian. भरा नहीं भावों से, बहती जिसमें रसधार नहीं, हृदय नहीं वह पत्थर है जिसमें स्वदेश का प्यार नहीं, हृदय नहीं वह पत्थर है जिसमें स्वदेश का प्यार नहीं। फ्रेंड्स, दुनिया घूमा, देश देखा, दिल्ली देखा, इटली देखा, साउथ अफ्रीका देखा, अमेरिका देखा, पचास देशों की यात्रा कर लिया एंटरप्रेन्योरशिप के साथ, उद्यमी बनने के साथ। लेकिन दोस्त सच एक बात कहूं, दुनिया में जहां सबसे ज्यादा बहार है, जहां पर चाणक्य की सोच और चंद्रगुप्त की हुंकार है, सबसे प्यारा अपना बिहार है, सबसे प्यारा अपना बिहार है।
And I always be proud to be son of soil. यहाँ की मिट्टी का लाल हूँ, इसका गर्व मुझे हमेशा होता है। आज यहाँ पर आपको यही बोलने आया हूँ कि हमारा अतीत कितना गौरवशाली है। कितने लोग इतिहास में, धर्म में, पुराण में, हमारे इतने व्यवसायीगण सब हैं। लेकिन सच बताऊँ, अगर हम सब मिलकर जोर लगाएँ, अगर हम सब लोग ईमानदारी से और मेहनत करने की शुरुआत करें अपने अपने क्षेत्रों में, तो हमारा भविष्य इससे दस गुना ज्यादा अच्छा हो सकता है, मिनिमम टेन टाइम्स अच्छा हो सकता है। और हम अपने राज्य को देश के मानचित्र पर महाराष्ट्र और गुजरात जैसा कर सकते हैं। आप इसके लिए तैयार हैं? पक्का तैयार हैं? कर्मयोगी बनने के लिए तैयार हैं? दैट्स वंडरफुल. मेरा नाम प्रियंवद है और मैं बिहार का रहने वाला, बेगूसराय जिले का, शिक्षा दीक्षा यहीं से। आज कोई कहानी कहने नहीं आया हूं। सिविल सर्विसेज के पहले इंजीनियरिंग किया, इंजीनियरिंग ग्रेजुएट हुआ, अच्छी पढ़ाई की, अच्छी नौकरी मिली, लेकिन लगा कि जिंदगी के सारे फलसफा, सारे दर्शन, सारी उपलब्धियां नहीं मिली, तो और मेहनत की, सिविल सर्विसेज क्वालिफाई किया, स्टेट सर्विसेज में आया, यहाँ काम भी किया, बहुत अच्छा लगा। I am proud to be my education and job, सब कुछ बहुत अच्छा लगा। लेकिन दोस्त, कुछ अधूरा था, कुछ खाली था। खुशियां थी लेकिन खुशियों की थैली नहीं थी, और जीवन था किंतु जीवन शैली नहीं थी, लाइफस्टाइल नहीं था। सच्चाई यही है। लेकिन समझ में नहीं आ रही थी। ईश्वर की कृपा हुई, दिशा मिली, बिजनेस एक्टिविटी में लगा और फिर धीरे धीरे आगे बढ़ता चला गया, पीछे मुड़कर नहीं देखा। कई बैरियर्स तोड़े और 20 वर्षों का सफर ऐसा हुआ कि 14 वर्ष के बाद ईश्वर की कृपा और गुरुजनों के मार्गदर्शन से मुक्त हो गया और फिर अपनी नौकरी खूब सम्मान के साथ जाकर रख दी, ये कहते हुए कि ये ले अपनी लकुट कमरिया, बहुत ही नाच नचायो, and become an entrepreneur. Entrepreneur बन गया और फिर उसके बाद से अपनी खुली जमीन में काम किया, काम किया, लोगों से मिला, लोगों को इंस्पायर किया और आज आपके समक्ष भी वही अदना सा प्रियंवद आपके साथ बोलने लायक बना हूं। आप अपने लिए जोरदार ताली दीजिए, क्योंकि आप भी उस कुर्सी पर हैं। We can you you can also jump and fly like that. दोस्त, आज इस बिजनेस इन बिहार की स्थापना और इसकी शुरुआत हुई है, इसका एक उद्देश्य है जो संदेश आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। और अभी हमारी माननीय जया किशोरी जी भी आएंगी, वह भी आपसे इस बात को शेयर करेंगे। उनकी तो, उनका तो प्रभामंडल ही अलग है और वो जब आएंगी तो मजा आ जाएगा। I am also eagerly waiting for her. लेकिन संदेश क्या है मैं बोलना चाहता हूं। What is basic purpose that we are sharing. हम दोनों बात कर रहे हैं, आपसे बात कर रहे हैं, अलग-अलग क्षेत्र से, अलग-अलग पृष्ठभूमि से आए हैं। संदेश एक ही है और वो है 21वीं सदी में जो ट्रेंड चल रहा है, जहाँ देश को विकास होने के लिए और आगे बढ़ने की गुंजाइश है, तो उसमें जिस एक चीज की कमी हो रही है वह है हम अभी भी उद्यमिता की ओर आगे नहीं बढ़ रहे हैं। हम अभी भी एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ नहीं देख रहे हैं। बिहार तो जबरदस्त है, प्रतिभा का कायल है पूरा देश बिहार का, लेकिन इसके बावजूद भी हम इसमें बहुत आगे नहीं बढ़ रहे हैं। देश आगे बढ़ रहा है। आपको पता है, आज से पांच साल पहले का सर्वे है, हमारे देश में एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ, उद्यमिता की तरफ पांच प्रतिशत लोग झुके हुए थे, लेकिन इन पांच वर्षों में इतना बड़ा बदलाव हुआ है, लगभग पंद्रह प्रतिशत लोग अब एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ घुस चुके हैं। जोरदार ताली सब लोगों के लिए, and specially all those persons who are taking initiatives for that. लेकिन हम समझ नहीं पा रहे हैं, क्यों नहीं समझ पा रहे हैं? एंटरप्रेन्योरशिप की कोई परिभाषा कहने, और मैं यहां कोई इकोनॉमिक्स करने नहीं आया हूं, लेकिन उद्यमिता कहते हैं किसको, बस इसको समझ लेने की जरूरत है। जब कोई शख्सियत निर्भीकता के साथ बिना खतरों की परवाह किए हुए अपनी आजादी और अपनी शर्तों के साथ काम करे लाभ के लिए और लोगों के कल्याण के लिए, तो उसी को उद्यमिता कहते हैं। That is all about entrepreneurship. उद्यमिता उसी को कहते हैं, चाहे क्षेत्र कोई भी हो, वो माइक्रो एंटरप्रेन्योर हो, एंटरप्रेन्योर हो, वो किसी क्षेत्र विशेष में हो सकता है, वो टेक्नोलॉजी में हो सकता है, वो डिजिटलाइजेशन में हो सकता है, वो डायरेक्ट सेलिंग में हो सकता है, वो एफएमसीजी में हो सकता है, वो किसी में हो सकता है, लेकिन यही शर्त उद्यमिता की होती है। और यहां आकाश अनंत होता है, लेकिन फिर भी क्यों नहीं सब लोग जाते हैं? क्यों लोग उद्यमी बनना नहीं चाहते हैं? इतनी सारी बातें देखते क्यों नहीं बनना चाहते हैं? लोग देखते हैं ईशान किशन हमारे द-, म-, मिट्टी का लाल है, जबरदस्त कर रहा है, टेस्ट डेब्यू है, एक जोरदार ताली देनी चाहिए बिहार के ईशान किशन के लिए भी। लोग देखते हैं, लोग देखते हैं कि कोई देहात एक अपने वेबसाइट और अपने काम से कितना ऊपर चला गया। लोग देखते हैं बड़े-बड़े यूट्यूबर्स को, अच्छा भी लगता है, कहते भी हैं, लेकिन अपने बेटे को क्यों नहीं उद्यमी बनाना चाहते हैं, उसे क्यों नहीं ले जाना चाहते हैं? That is a question which we have to derive, जिसको हमें व्याख्यायित करना है और समझना है क्यों नहीं लोग उद्यमी बनना चाहते हैं। मैं आपसे कम शब्दों में बताऊंगा, तीन महत्वपूर्ण कारण हैं जिसके चलते लोग उद्यमी बनना नहीं चाहते हैं, जो उनको तकलीफ देता है, जिसके चलते वो रुकते हैं, जिसके चलते हर घर से एक उद्यमी नहीं बनता है। Friends, we have to think like that. जैसे अपने बिहार में हर घर से एक ias ips बनने का सपना होता है, हर घर से एक बड़े प्रोफेशनल बनने का सपना होता है, वैसे ही हम हर बिहारी के घर से एक बड़ा बिजनेसमैन बने इसका सपना देखना है, जो हमारे जीडीपी को, हमारे राज्य को ऊपर ले जाए। That should be our, and that is our initiative from Business in Bihar, जिससे हम लोगों ने मंच के माध्यम से, कोर्सेज के माध्यम से और डेमोन्स्ट्रेशंस के माध्यम से, रिवॉर्ड्स एंड रिकॉग्निशंस के माध्यम से करेंगे। सो तीन महत्वपूर्ण कारण है। पहला, लोग जोखिम नहीं उठाना चाहते हैं और संघर्ष नहीं करना चाहते हैं। लोग रिस्क नहीं लेना चाहते हैं। मध्य वर्ग, मुक्तिबोध ने बहुत अच्छा लिखा है कविता में, मध्य वर्ग जो है ना, ये middle class, lower middle class, इसको जिंदगी में सब कुछ चाहिए, अच्छी गाड़ी, अच्छा मकान, अच्छी शादी, वेडिंग सेरेमनी, लोग जाने, लोग पहचाने, सब चाहिए, लेकिन कमजोरियाँ छोड़ना नहीं चाहेगा, संघर्ष करना नहीं चाहेगा, कंफर्ट जोन में रहना चाहेगा। यही मध्य वर्ग की सबसे बड़ी विडंबना है। दोस्त, एक आदमी ने कहा था, the person who has not taken any risk in his life has taken the biggest risk in his life. जिंदगी में जिसने छोटा सा भी जोखिम नहीं लिया, उसने जिंदगी में सबसे बड़ा जोखिम लिया। हम लोगों को छोटी-छोटी नौकरियों में भेजकर संतुष्ट हो जाते हैं, हम अपनी कैपेबिलिटी, संभावनाओं को व्यापक रूप नहीं दे पाते हैं, और उसका कारण यही होता है, हम जोखिम लेना नहीं चाहते हैं, हम रिस्क नहीं लेना चाहते हैं। छोड़ो यार, पढ़कर एक नौकरी मिल गई, दो चार पांच साल सपने देखते हैं और फिर स्थितियों से समझौता करके सब कुत्ता काशी ही चला जाएगा, अरे वो बनने वाला था, हमारे भाग्य में ही नहीं था। किस्मत को, वक्त को कोसते हैं और चीजों को बदल देते हैं। And that is all about. संघर्ष करना नहीं चाहते हैं, स्ट्रगल करना नहीं चाहते हैं, उनको डर लगता है निकल कर करने से। वो चाहते हैं पहले दिन से ही छोटी सी रिकॉग्निशन उनको मिल जाए, वो धूल फांकना नहीं चाहते हैं, वो दो चार वर्षों के लिए पर्दे के पीछे नहीं जाना चाहते हैं। उनको लगता है संघर्ष में हम टूट जाएँगे, क्यों करें, जबकि उसकी उपलब्धि, उसका परिणाम उनको सब अच्छा लगता है। लेकिन दोस्त, इस जीवन में संघर्ष किए बिना किसी को कुछ नहीं मिलने वाला है। सच्चाई है, जितना बड़ा संघर्ष उतनी बड़ी उपलब्धि, जितनी छोटी पीड़ा उतना छोटा उपलब्धि। दुनिया में सबसे सबसे ज्यादा पीड़ा होती है, उसको कहते हैं प्रसव पीड़ा, जब डिलीवरी होती है, जब लेडी प्रेग्नेंट होती है और बच्चे को जन्म देती है। यू कैनॉट बिलीव, लोग कहते हैं बाप रे बाप, प्रसव पीड़ा जैसा तुम्हारा पीड़ा है क्या? दुनिया में सबसे बड़ी पीड़ा, सबसे बड़ा संघर्ष मां करती है जब वो एक बच्चे को जन्ती है। लेकिन जानते हैं दोस्त, दुनिया का सबसे प्यारा क्रिएशन, सबसे अच्छा सृजन भी मां ही करती है। जितना बड़ा संघर्ष उतनी बड़ी उपलब्धि। एक बार हरिवंश राय बच्चन से अमिताभ बच्चन मिलने गए और पूछे और कहे कि पापा, आप तो बोले थे कि लाइफ से स्ट्रगल खत्म हो जाएगा, सब खत्म हो जाएगा, दो चार फिल्म तुम्हारी हिट हो जाएगी तो सब खत्म। तो देखो ना, दीवार हिट हो गई, जंजीर हिट हो गई, मुकद्दर का सिकंदर भी हिट हो गया, सुहाग हिट हो गया, मिस्टर नटवर लाल, अमर अकबर एंथोनी, फिर भी स्ट्रगल खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा है। तो उनके पिता ने उनको कहा कि पुत्र, जब तक सांस ले रहे हो ना, जब तक जीवन है ना, तब तक संघर्ष है। संघर्ष चोली दामन है। दुख की रजनी के बीच निकसता सुख का नया प्रभात। जिसने जितना संघर्ष किया है उतने उतना बड़ा पाया। जितने जितनी गलियाँ छानी है, जिसके जितने स्टार्टअप्स फेल हुए उनमें से दो निकला है। जिसने डायरेक्ट सेलिंग में जितने रिजेक्शंस लिए हैं वो उतना ही बड़ी उपलब्धि लेकर निकला है। और इसीलिए जिस आदमी को एंटरप्रेन्योरशिप में, स्टार्टअप्स में निकलना है, उसको पहले दिन ये सोच लेना, मैन संघर्ष मुझे रोक नहीं सकता है। आप देखिए ना, जितना बढ़िया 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 आप क्लाइमेक्स देखेंगे बड़े महाकाव्य का, बड़ी फिल्मों का, स्ट्रगल को सबसे अधिक दिखाएगा और तब जीत को दिखाएगा। तो दोस्त, संघर्ष आपको करना होगा, क्योंकि वही आपको प्रोमिसेस देगा। And you have to keep your promises. तू न थकेगा कभी, तू न थमेगा कभी, तू न मुड़ेगा कभी, कर शपथ, कर शपथ, कर शपथ, Agnipath, Agnipath, Agnipath. That is the true spirit. और वो लोग आगे निकल जाते हैं। You can see lot of lot of struggles. आप देखें किसी की, आपको तो बहुत अच्छा लगता है नए बिलियनियर्स जो बनते हैं, पुराने जो हैं उनके अलावे आपको भावेश अग्रवाल की कहानी बहुत अच्छी लगती है, रितेश अग्रवाल की ओला की, बीएनबी की, एयरबीएनबी की, मेक माई ट्रिप की अच्छी लगती है, दीप कालरा आपको बहुत अच्छा लगता है, विजय शेखर शर्मा को सुन के आपको बहुत अच्छा लगता है। अभी फिजिक्स वाला की कहानी देखिए तीन साल में अच्छा लगता है कोविड के बाद, लेकिन क्या आपने उसका स्ट्रगल देखा? नहीं देखा। जितना बड़ा संघर्ष उतनी बड़ी उपलब्धि। And that you have to understand. आपको यह समझना होगा। रश्मि रथी में तृतीय सर्ग तो पूरा संघर्ष पर ही लिख दी है दिनकर जी। तो जब तक आप ये नहीं देखिएगा तब तक चीजें बदलेंगी नहीं। मेहंदी जब सहती है प्रहार, बनती ललनाओं का श्रृंगार। सो फर्स्ट थिंग, जोखिम उठाना होगा, थोड़ा रिस्क लेना होगा, कुछ डूबेगा, निकलना पड़ेगा पुरानी मान्यताओं को छोड़कर, निकलकर आपको दो साल अंधेरे में जाना होगा और तब निकलकर लोगों के समक्ष आना होगा एक सफल एंटरप्रेन्योर, एक सफल व्यवसायी बनकर। दूसरी चीज है दैट इज, ये पहला कारण है जिससे लोग उद्यमी नहीं बनते। दूसरा कारण that is lack of vision and hope. लोगों में दूरदर्शिता की कमी होती है, रोड मैप उनके पास नहीं होता है। लोग आ जाते हैं लेकिन उनको समझ में नहीं आती। मोहम्मद यूनुस ने बड़ी अच्छी बात कही थी, आप जानते हैं वो नोबेल पुरस्कार मिला था, बांग्लादेश के हैं, माइक्रो एंटरप्रेन्योर पर 2006 में। उन्होंने कहा हर आदमी के अंदर में एक एंटरप्रेन्योर बैठा हुआ है, लेकिन उसको जानने का अवसर ही नहीं मिल पाता कि उसके अंदर भी उद्यमी है जो निकल सकता है, क्योंकि उसके पास दूरदर्शिता की कमी होती है, वो देख नहीं पाता है आगे कहां तक जाएगा, उसका कोई रोड मैप नहीं बना पाता है, कोई मार्गदर्शक नहीं मिल पाता, और इसीलिए लाखों लोग उद्यमी होने के बावजूद भी बीच रास्ते से निकल जाते हैं। Friends, I am telling you this is right. क्या आप युवा हैं, आप किसी नौकरी को नहीं पाए, तो क्या आपके मन में है कि आपका रोड मैप क्या है अगले दस वर्षों का? क्या आप छोटे से बिजनेस में हैं, आपको पता है कि अगले पांच वर्षों में आप इस बिजनेस को कितना बड़ा कर सकते हैं? क्या आप डायरेक्ट सेलिंग में आपको पता है आप अगले दस वर्षों में कहां जाएंगे, हर दिन आपके लिए इंपॉर्टेंट है? क्या आपने ये विजन लिया है? क्या आपको ये पता है कि आपका जो होलसेल का शॉप है आप इसको एक बड़े बड़े बिग शॉप में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं? क्या आपको पता है कि आप एक बड़े बिजनेस के मालिक हैं लेकिन और लोग आगे निकल रहे हैं, उसको कैसे डाइवर्सिफाई कर लिया जाए? क्या आप और बड़े बिजनेसमैन हैं, क्या आपको पता है कि कल को आप अपना आईपीओ, पर्सनल आईपीओ इशू कैसे कर सकते हैं, शेयर मार्केट में आप कैसे स्टॉक में आ सकते हैं? जब तक आप इस दूरदर्शिता को नहीं लीजिएगा, यहां से यहां आप नहीं जा पाइएगा, आप एक बड़े एंटरप्रेन्योर नहीं बन पाइएगा, माइक्रो एंटरप्रेन्योर नहीं बन पाइएगा, उद्यमी नहीं बन पाइएगा। और दोस्त, उसको करना तो आपको पड़ेगा ही मेहनत के साथ। हमारे पुराने संस्कृत के श्लोक में भी उद्यम के बारे में है, गीता में भी है। उद्यमेन ही उद्यमेन ही सिद्ध्यन्ति कार्यार्थ न मनोर्थे, ना ही सुप्तस्य सिंहस्य प्रविशंति मुखे मृगा। भाई उद्यम करने से सब कुछ मिलता है, शेर के मुंह में मृग ऐसे नहीं चला जाता है। ये लेकर जब आप चलेंगे तब आपकी सारी चीजें बदलेंगी। And that is right, I am telling you. So दूसरा कारण है लोगों के पास दूरदर्शिता नहीं है, आगे चीजों को नहीं देख पाते हैं, बना नहीं पाते हैं, उनको लेकर नहीं चल पाते हैं। और तीसरा कारण जो सबसे बड़ा कारण है, जो आपको कामयाबी तक ले जाएगा, जो आपकी जिंदगी का सबसे बड़ा सबब है, वो है एक्साइटमेंट, उत्साह। उत्साह किसी को भी बहुत बड़ा उद्यमी बना सकता है। एक्साइटमेंट आपकी जिंदगी का सबसे बड़ा राज है। दोस्त, आप एक्साइटेड हैं अगर अभी यहां बैठे हुए तो आपको वो दर्शाना चाहिए, खूब जोरदार तालियां बनाकर, ताकि आप अंदर से उत्साहित हैं। दोस्त, उत्साह जीवन को जीवन बना देता है। लाइफ लाइव होता है जब आप एक्साइटेड हैं। आपको नौकरी अच्छी लगेगी, पहाड़ खूबसूरत लगेंगे, नदियां अच्छी लगेगी, पत्नी का प्रेम भी बहुत अच्छा लगेगा, दोस्त की मस्ती भी बहुत अच्छी लगेगी, यहां मंच पर बैठे हुए किसी आदमी को सुनना भी बहुत अच्छा लगेगा। ये सब तभी अच्छा लगेगा जब आपके अंदर में उत्साह है। उत्साह के बगैर इस दुनिया में कुछ नहीं है। किसी बड़े वैज्ञानिक ने कहा था कि आपके शरीर के अंदर का जो हार्मोन है वो सर्वश्रेष्ठ तब निकलता है जब आप उत्साहित होते हैं, क्योंकि वो बैठा रह जाता है डोपामीन, वो चाहता है कि इस आदमी से क्या निकले। मरियल आदमी की पत्नी भी मैके चली जाती है, उसके साथ नहीं रहती है। Let me tell you very excited, मैं एक्साइटमेंट के साथ आपको बताता हूं जो सबसे बड़ा सच है। तो उत्साह आपको कामयाबी तक ले जाएगा और इसको बनाए रखना है। दोस्त, मैं ऐसे नहीं बोल रहा हूं, पुराने जमाने में राजा, बड़े-बड़े राजा महाराजा अपने दरबार में वीर रस के कवि रखते थे कि वो उसको उत्साहित करे, उसको लगाए कि वो युद्ध अच्छे से करे। मैंने बड़ी कविता है, चार पंक्ति सुना देता हूं, जो उत्साह से लबालब है। हे युवा उठो हुंकार करो, हे युवा उठो हुंकार करो, सिंहासन को भी पार करो, जाओ जाकर कुछ काम करो, जग में रहकर कुछ नाम करो, कर दिया तिलक विजयी हो, तेरी जय हो, तेरी जय हो, तेरी जय हो। उत्साह सबसे अधिक जरूरी है दोस्त। आप देखेंगे बड़े-बड़े एथलीट्स, बड़े-बड़े और आई मीन बड़े-बड़े एथलीट्स, बड़े-बड़े स्पोर्ट्समैन जब आते हैं फील्ड में तो क्या चाहते हैं? सबको कहते हैं तालियां बजाओ। क्यों? अपने उत्साह के लिए, अपने उत्साह के लिए। एक्साइटमेंट के बगैर कुछ होता ही नहीं है दोस्त, और ये सबसे अधिक जरूरी होता है। That is what we should understand. तो सबसे अधिक जरूरी है अपनी जिंदगी में उत्साह बनाने के लिए, और ये सबसे अधिक जरूरी है जब विपरीत परिस्थिति में हो। आपका काम नहीं हो रहा है तब भी आपको एक्साइटेड रहना है, असफल हो गए तब भी आपको एक्साइटेड रहना है, कुछ मिला जश्न कर रहे हैं तब भी उत्साह पर रहना है। उत्साह को कंसिस्टेंटली बनाए रखना है, वही आपको ले जाएगा। सो ये तीन प्रमुख कारण हैं जो लोगों को उद्यमी बनने से रोकते हैं।
लेकिन अगर आप उद्यमी हैं और आगे बढ़ना चाहते हैं तो आप इनको ओवरकम कर सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं और सफलताओं के शिखर तक जा सकते हैं। बस हाँ, एक चीज को हमेशा याद रखिएगा जो अंत में मैं बोलना चाहूंगा, सफलता बहुत अच्छी है, उद्यमी बनना बहुत अच्छा है, लेकिन not without values and culture. मूल्यों के साथ समझौता करके नहीं। आप चाहे कितनी भी बड़ी इमारत बना लें, लेकिन अगर बुनियाद मूल्यों पर नहीं है तो एक दिन ढह जाएगी। मूल्य ही सबसे बड़ी चीज होती है। आपका, आपकी प्रतिभा आपको एक बार सफल बना सकती है, लेकिन आपका चरित्र और आपके मूल्य उसको लगातार शिखर पर बनाए रहेंगे। That is very much important. हम उन्हीं लोगों को आज भी याद करते हैं जो वैल्यूज से भरे हुए थे। हमारे इतिहास के वही सब नायक हमारे साथ आज भी दादी की कहानियों में और पंचतंत्र में हैं जो वैल्यूज के साथ थे, चाहे वो आरुणि हो, चाहे वो अर्जुन हो, चाहे वो श्रवण कुमार हो, या कॉर्पोरेट्स में रतन टाटा हो। हैं इतने सारे इंडस्ट्रीज, लेकिन आज भी रतन टाटा ही हमारे लिए आइकॉनिक है, because of values, because of culture, and that is all about. दोस्त, अंत में एक ही चीज कहना चाहूंगा। अभी तुरंत में आईपीएल खत्म हुआ है, it has inspired me like anything. अभी चंद्रयान में भी मैंने देखा क्या वैल्यूज के साथ साइंटिस्ट रो रहे थे। 140 करोड़ की जनता आईपीएल में पीली जर्सी पहनकर एक ही आदमी को हर स्टेडियम में खोज रही थी, और वो था एम एस धोनी। क्यों? इसलिए कि उसने ट्रॉफी दिलाई, इसलिए कि वो बहुत अच्छा ऑलराउंडर है, इसलिए कि वो बहुत अच्छा बैट्समैन है, इसलिए कि वो कैप्टन रहा है, नहीं, इसलिए कि वो वैल्यूज और कैरेक्टर्स का आइकॉन है। उसने कभी भी अनैतिक काम नहीं किया। उसका डिसीजन अंपायर के डिसीजन से अच्छा होता था। वो हर मैदान पर नए लड़कों को बढ़ाता था, पीछे से ट्रॉफी लेता था, वो लोगों को जीतते देखता था, वो विपरीत परिस्थितियों में भी मूल्यों को बनाए रखता था। और इसीलिए लोग रो रहे थे, इमोशनल थे कि कहीं धोनी रिटायरमेंट तो नहीं ले ले। दोस्त, लोग तो सब आते हैं संसार में, सफल भी कुछ लोग होते हैं, लेकिन याद उन्हीं को लोग रखते हैं जो वैल्यूज और कैरेक्टर से समझौता नहीं करते हैं। आए हैं सो जाएंगे, राजा रंक फकीर, लेकिन एक सिंहासन चढ़ी चले, एक बंधे जंजीर। दोस्त, आज यहां से बिजनेस इन बिहार के मंच से मैं आपको बस एक संदेश देना चाहता हूं। Of course you are a I mean employer somewhere or employee. Of course you are a smaller businessman, big businessman. Of course you are a professional. आप कुछ भी हैं, लेकिन दोस्त, बिहार को अगर आगे बढ़ाना है तो उद्यमिता को आगे बढ़ानी होगी, और अगर उद्यमिता को आगे बढ़ानी है तो पड़ोसी के हवाले इसको नहीं करेंगे। Let us come together, make a decision, become an entrepreneur, grow it more, have values and see Bihar on top. God bless and you are the best.
जोरदार तालियां होनी चाहिए।